मैंने supreme court में एक पीआईएल फाइल किया है कि जो व्यक्ति सजा याफ्ता है, जिसका अपराध सिद्ध हो चुका है, जिसको कोर्ट के द्वारा सजा मिल चुकी है, उसके चुनाव लड़ने, पार्टी बनाने और पार्टी पदाधिकारी बनने पे लाइफ बैन किया जाए। लाइफ बैन किया जाए चुनाव लड़ने, पार्टी बनाने और पार्टी पदाधिकारी बनने पे। वर्तमान कानून बहुत घटिया है। वर्तमान कानून एक सजा याफ्ता व्यक्ति के चुनाव लड़ने पे केवल छह साल का बैन करता है। यानी उसने बलात्कार किया हो, हत्या किया हो, नशा तस्करी किया हो, मानव तस्करी किया हो, घूसखोरी किया हो, जमाखोरी किया हो, मिलावटखोरी किया हो, कालाबाजारी किया हो, कुछ भी किया हो, सजा होगी। और सजा हमारे यहाँ आपको पता है किसी भी अपराध की सात साल से ज़्यादा सजा है नहीं। भ्रष्टाचार का कोई सा अपराध हो, चाहे वो ड्रग स्मगलिंग हो, चाहे कोई सा भी मामला हो, मैक्सिमम सजा सात साल की। यानी आज अपराध किया, सात साल की सजा होगी, सात साल के बाद उसके चुनाव लड़ने पे केवल छः साल का बैन रहेगा। यानी उसके बाद वो चुनाव लड़ सकता है, सांसद, विधायक, मंत्री बन सकता है। उदाहरण के लिए मैं आपको निर्भया का उदाहरण देता हूँ। निर्भया के ऊपर जो सबसे जघन्य हमला किया था वो एक नाबालिग था। नाबालिग था इसलिए उसको केवल तीन साल की सजा हुई। कानून ये कहता है कि सजा के केवल छह साल तक चुनाव नहीं लड़ सकते, तो उसकी छह साल की सजा भी पूरी हो गई। तीन साल की सजा हुई और सजा के पूरा करने के छह साल तक चुनाव नहीं लड़ सकते, यानी नौ साल तक टोटल चुनाव नहीं लड़ सकते। आज की डेट में निर्भया का वो जघन्य अपराध करने वाला, निर्भया का बलात्कारी और निर्भया का हत्यारा सांसद बन सकता है, पार्षद बन सकता है, प्रधान बन सकता है, विधायक बन सकता है, मुख्यमंत्री बन सकता है, गृह मंत्री बन सकता है, शिक्षा मंत्री बन सकता है, प्रधानमंत्री बन सकता है, कानून के अनुसार। यह है घटिया कानून। इसीलिए हमने कहा कि जो व्यक्ति मतलब सिपाही नहीं बन सकता, एक सजा याफ्ता व्यक्ति चपरासी नहीं बन सकता, एक सजा याफ्ता व्यक्ति हवलदार और होमगार्ड नहीं बन सकता, एक सजा याफ्ता व्यक्ति सरकारी नौकरी में छोड़िए प्राइवेट नौकरी में भी नहीं जा सकता, वो चुनाव कैसे लड़ सकता है? वो सांसद विधायक कैसे बन सकता है? पार्षद प्रधान कैसे बन सकता है? इसके सजा याफ्ता के लोगों के चुनाव लड़ने पे लाइफ टाइम बैन होना चाहिए। दूसरा है पार्टी बनाना और पार्टी पदाधिकारी बनना। पार्टी बनाने के ऊपर कोई बैन नहीं है।
दाऊद इब्राहिम अगर भारत में आए तो वो भी अपनी पॉलिटिकल पार्टी बना सकता है, ऐसा कोई कानून नहीं जो दाऊद इब्राहिम को पार्टी बनाने से रोक सके। जितने भी, चाहे वो यासीन मलिक हो चाहे वो बिट्टा कराटे हो, जघन्य अपराध करने वाले, आज की डेट में ऐसा कोई कानून नहीं है जो हत्यारों को, देशद्रोहियों को, गद्दारों को, जासूसों को, भ्रष्टाचारियों को, बलात्कारियों को पार्टी बनाने से रोक सके। ऐसा कोई कानून नहीं है जो अपराधियों को पार्टी पदाधिकारी बनने से रोक सके। अंतर समझिए, चुनाव लड़ने पे तो छह साल का बैन है, कानून है, वो भी लाइफ टाइम नहीं है, लेकिन पार्टी बनाने और पार्टी पदाधिकारी बनने पे कोई बैन नहीं है। लालू यादव सजा याफ्ता है, पार्टी अध्यक्ष बने हुए। ओम प्रकाश चौटाला सजा याफ्ता है, पार्टी अध्यक्ष बने हुए हैं। तमिलनाडु में शशिकला सजा याफ्ता है, पार्टी अध्यक्ष बनी हुई है। मधु कोड़ा सजा याफ्ता है, पार्टी अध्यक्ष बने हुए हैं, क्योंकि ऐसा कोई कानून ही नहीं है। इसी तरीके पार्टी पदाधिकारी बनने पे, पार्टी का अध्यक्ष बनने, उपाध्यक्ष बनने, महामंत्री बनने, महासचिव बनने या कुछ भी ऑफिस बीरर बनने पे कोई रोक नहीं है। इसीलिए मैंने supreme court में पीआईएल फाइल किया कि जो व्यक्ति चपरासी नहीं बन सकता, होमगार्ड नहीं बन सकता, ड्राइवर और क्लर्क नहीं बन सकता, कंडक्टर नहीं बन, बन सकता, वो सांसद, विधायक, मंत्री कैसे बन सकता है? वो शिक्षा मंत्री और फाइनेंस मिनिस्टर कैसे बन सकता है? आज की डेट में चूंकि कानून घटिया है, कानून कोई है नहीं हमारे पास, इसीलिए अब कानून तोड़ने वाले कानून मंत्री बन रहे, अनपढ़ गंवार शिक्षा मंत्री बन रहे, बैंक घोटाला करने वाले वित्त मंत्री बन रहे, अपराधियों को संरक्षण देने वाले गृह मंत्री बन रहे। जो आदमी कुछ नहीं आता जाता वो भी मंत्री बन रहा है, विधायक बन रहा है, सांसद बन रहा है। तो जब हमारे जो कानून निर्माता हैं, सांसद, विधायक, यही पढ़े लिखे नहीं होंगे, यही ईमानदार नहीं होंगे, इनकी सोच अच्छी नहीं होगी, तो फिर कानून अच्छा कैसे बनेगा? बात फिर वही आ गई कि हमारे देश का कानून घटिया क्यों है? कानून घटिया इसलिए कानून बनाने वाले घटिया है, और कानून बनाने वाले घटिया क्यों है कि क्योंकि कानून घटिया है उनको अलाउ करता है सांसद बनने बनने के लिए, प्रधान बनने के लिए, पार्षद बनने के लिए। दुनिया के और आप अमेरिका में देखें, सिंगापुर में देखें, चाइना में देखें, क्यों वहाँ के जो सांसद हैं, जो उनके टॉप में आते हैं, उनके पार्लियामेंट में आते हैं, जो उनके असेंबलीज में आते हैं, क्यों बड़े अच्छे लोग हैं? क्योंकि उन्होंने बड़ा नियम कानून बनाया। हमारे देश में तो मिनिमम क्वालिफिकेशन चपरासी की है, दसवीं पास होना चाहिए, सिपाही की है बारहवीं पास होना चाहिए, दरोगा की है मिनिमम क्वालिफिकेशन ग्रेजुएट होना चाहिए, लेकिन शिक्षा मंत्री कोई क्वालिफिकेशन नहीं है। टीचर बनने के लिए क्वालिफिकेशन है, लेकिन एजुकेशन मिनिस्टर बनने के लिए कोई क्वालिफिकेशन नहीं है। होमगार्ड बनने के लिए मिनिमम क्वालिफिकेशन है, आठवीं पास कम से कम होना चाहिए, दसवीं पास होना चाहिए, लेकिन होम मिनिस्टर के लिए कोई मिनिमम क्वालिफिकेशन नहीं।
क्लर्क बनने के लिए, बैंक में क्लर्क बनने के लिए कम से कम बारहवीं पास होना चाहिए, लेकिन वित्त मंत्री बनने के लिए कोई क्वालिफिकेशन नहीं है। तो ये कानून घटिया है, इसीलिए इस पर रोक लगाने के लिए हमने supreme court में पीआईएल फ़ाइल किया है। आज माननीय supreme court ने सुना और सुनने के बाद अगले सप्ताह फिर से उन्होंने डेट फिक्स किया है कि बहुत जल्द हम इस पर सुनवाई करेंगे। हमारी जो आप, जो बातें मैं आपके सामने कह रहा हूँ, यही दलील हमारी supreme court में भी है। यही हम supreme court को समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिर जब तक अच्छे लोग संसद में नहीं पहुंचेंगे, ईमानदार, चरित्रवान लोग पार्लियामेंट नहीं पहुंचेंगे, जब तक अच्छे, मेहनती, ईमानदार देशभक्त विधानसभा नहीं पहुंचेंगे, तब तक हमारा लोकतंत्र मज़बूत कैसे होगा? लोकतंत्र इनफैक्ट नीचे गिर रहा है। आप जो पहली पार्लियामेंट बनी थी, उस समय के मंत्रियों की और उस समय के सांसदों की, आज के आप सांसदों से और आज के मंत्रियों से तुलना करिए। पहले कानून मंत्री कौन थे? बाबा साहब अंबेडकर। उसके बाद दोबारा बाबा साहब अंबेडकर जैसा कानून मंत्री क्यों नहीं बना? क्या इस देश में बाबा साहब अंबेडकर ने जन्म लेना छोड़ दिया? क्या इस देश में दोबारा बाबा साहब अंबेडकर के जैसे समझदार संविधान विशेषज्ञ कानून को जानने वाले पैदा नहीं हो रहे हो रहे? तो फिर दिक्कत कहाँ से आ रही है? दिक्कत आ रही है कि उनको टिकट ही नहीं मिलता, उनको एमएलए एमपी भेजा ही नहीं जाता, उनको सांसद बनाया नहीं जाता। दिक्कत कहाँ से आ रही है? इसलिए जब तक कानून अच्छा नहीं होगा तब तक अच्छे लोग संसद में नहीं जाएँगे, तब तक अच्छे लोग विधानसभा नहीं जाएँगे। जब तक अच्छे लोग संसद विधानसभा में नहीं जाएँगे तब तक देश का वास्तव में जो हम कहते हैं ना विश्वगुरु बनाने वाली बात, वो वो असंभव है। तो सबसे पहले ज़रूरत है इलेक्शन रिफॉर्म की, चुनाव सुधार, मिनिमम क्वालिफिकेशन तय होनी चाहिए सांसद विधायक की, मैक्सिमम एज लिमिट तय होनी चाहिए, जो आदमी अपराधी है उसको बिल्कुल बैन करना चाहिए, जो अपराधियों को टिकट दे उन पॉलिटिकल पार्टियों की मान्यता रद्द होनी चाहिए, जो अपराधियों को टिकट दे उन पॉलिटिकल पार्टियों का सिंबल सीज होना चाहिए। नहीं तो हो क्या रहा है, पचास पचास करोड़ में टिकट बिक रहा है। आप जरा कल्पना करिए, जो व्यक्ति किसी पॉलिटिकल पार्टी से पचास करोड़ रुपए में टिकट खरीदेगा, आपको लगता है कि वो सांसद बनने के बाद अच्छा कानून बनाएगा? अरे उसने अगर पचास करोड़ में टिकट खरीदा है तो याद रखिए कम से कम वो पाँच सौ करोड़ कमाएगा पाँच साल में। ले देख उसका धंधा यही है कि पचास करोड़ लगाओ, पाँच सौ करोड़ कमाओ, इसीलिए वो सांसद बन रहा है। अगर उसके खिलाफ आप लोग आवाज़ नहीं उठाएँगे, उसके खिलाफ देश में एक माहौल नहीं बनेगा, इलेक्शन रिफॉर्म के लिए पूरे देश में एक जन जागृति नहीं आएगी, तो फिर होगा कैसे? फिर तो वही होगा, गुंडे बदमाश, शहाबुद्दीन जैसे लोग, अफजल अंसारी जैसे लोग, मुख्तार अंसारी टाइप के लोग, माफिया डान जितने हैं दुनिया भर के एक से बढ़कर एक, वो आते रहेंगे, टिकट खरीदते रहेंगे, पार्टी अध्यक्ष को पैसा देंगे, कोई राज्यसभा जाएगा, कोई विधान परिषद में जाएगा, कोई विधायक बनेगा, कोई सांसद बनेगा। छोटे मोटे जो गुंडे बदमाश हैं गांव के लेवल के, वो प्रधान बन जाएंगे। छोटे मोटे गुंडे बदमाश मोहल्ले के लेवल के हैं, वो पार्षद बन जाएंगे। फिर यही चलता रहेगा। फिर इस देश में लोकतंत्र वास्तव में आएगा नहीं। अगर आप हमारी बात से सहमत हैं, इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करिएगा। बहुत महत्वपूर्ण ये बात है। जब तक इस देश की संसद पवित्र नहीं होगी, जब तक इस देश की विधानसभाएं शुद्ध नहीं होगी, जब तक स्वच्छ राजनीति अभियान शुरू नहीं होगा, जैसे स्वच्छ भारत अभियान है ना, उसी तरीके स्वच्छ राजनीति अभियान। तो स्वच्छ राजनीति अभियान चलाना एक व्यक्ति की ड्यूटी नहीं है, ये हम सबकी ड्यूटी है। आपको अगर ये मेरी बात ठीक लगी हो, इसको अधिक से अधिक शेयर करिएगा व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, ट्विटर पे, और अपने अपने सांसद और विधायक को भी जैसे भी हो आप उनको फ़ोन कर सकते हैं, फ़ोन करिए, उनको एसएमएस कर सकते हैं, एसएमएस करिए, नहीं तो उनको ट्विटर पे टैग करके कहिए। लेकिन इलेक्शन रिफॉर्म की बात करिए, अपराधीकरण रोकने की बात करिए, मिनिमम क्वालिफिकेशन तय करने की बात करिए, मैक्सिमम एज लिमिट तय करने की बात करिए, और अपराधियों के चुनाव लड़ने, पार्टी बनाने और पार्टी पदाधिकारी पे बनने पर लाइफ बैन की बात करिए। आप सब लोग मिलकर करेंगे तो हमें पूरा भरोसा है इस देश की संसद बहुत उच्च क्वालिटी की हो जाएगी, हमारे देश की विधानसभा विधानसभाएं भी बहुत हाई क्वालिटी की हो जाएंगी। जय हिंद, जय भारत।